ओके सो फ्लिपकार्ट के big billion days के लिए पोको ने कल अपने सारे डील्स रिवील कर दिए हैं एंड तीन डील्स मेरे को बहुत सही देखने के लिए मिली। सारे डील्स के बारे में नहीं बताने वाला हूँ। पहला जो है वो है पोको का x5 pro, जो कि आपको 16,500 का देखने के लिए मिलेगा। एंड जो इसका हायर वेरिएंट है, जो eight two fifty six G वाला वेरिएंट है, वो भी आपको साढ़े सत्रह हज़ार का ऑफर लगा के देखने के लिए मिलेगा। एंड दूसरा जो डील है वो I think सबसे बड़ा डील है इस बार के सेल का, जो है पोको F5 आपको बीस हज़ार के आसपास का देखने के लिए मिल रहा है। इक्कीस हज़ार, बाईस हज़ार में नॉर्मल किसी कार्ड ऑफर को छोड़ के, ना कोई एक्सचेंज ऑफर ना कोई कार्ड ऑफर आपको ट्वेंटी टू थाउजेंड का देखने के लिए मिलेगा। Eight two fifty six GB वाला वेरिएंट की बात कर रहा हूँ मैं, with U F S three point one and L P D D R five RAM के साथ। वो आपको विदाउट एनी ऑफर बाईस हजार का देखने के लिए मिलेगा। विद कार्ड ऑफर आप उसे इक्कीस हजार का ले सकते हैं। एंड अगर आपके पास फ्लिपकार्ट एक्सिस बैंक का टाई अप कार्ड है तो वहाँ पर पंद्रह सौ समथिंग का ऑफ है, तो बीस हजार पाँच सौ ऐसा कुछ पड़ रहा है। एंड उस प्राइस में क्या क्या आपको देखने के लिए मिलता है एंड आप उसे किससे कंपेयर कर सकते हो, सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। एंड तीसरा जो सबसे बड़ा ऑफर रहेगा, अंडर टेन थाउजेंड आपको एक फाइव जी स्मार्टफोन मिल रहा है पोको का एम सिक्स प्रो, जो कि दस हजार में मिल रहा था जब लॉन्च हुआ था, अभी आपको वो नौ हजार में मिलेगा, बट वो बेस वेरिएंट रहेगा, फोर सिक्सटी फोर जी बी आपको नौ हजार में देखने के लिए मिल जाएगा। तो इस साल जितने भी ऑलमोस्ट सारे रिवील हो चुके हैं, कल गूगल का रिवील होने वाला है एंड रेडमी का जो है रिवील होने वाला है। मेरे को सबसे बढ़िया डील लगी अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, मतलब हर एक सेगमेंट में under ten, under fifteen, under twenty and under twenty five मेरे को सबसे बढ़िया डील लगी मोटो की। तो इस बार I think Moto versus Poco होने वाला है। एंड मैं कौन सा रिकमेंड करूंगा, मोटो का हर एक सेगमेंट में रिकमेंड कर सकता हूं। अंडर टेन थाउजेंड में मोटो जी थर्टी टू जो फोर जी वाला वेरिएंट है उसे हंड्रेड परसेंट रिकमेंड कर रहा था अब तक, बट क्योंकि अभी आपको एक फाइव जी वाला ऑप्शन मिल गया है एंड रेडमी का जो ट्वेल्व फाइव जी है जो पोको एम सिक्स प्रो है ऑलरेडी बहुत लोगों ने परचेस कर लिया है। वहां पर लोगों ने एक बार भी नहीं सोचा कि मदरबोर्ड डेड इशू आएगा, क्या सॉफ्टवेयर इतना बेकार है क्या है। लोगों को फाइव जी स्मार्टफोन चाहिए था, पोको ने या रेडमी ने ला के दिया एंड लोगों ने दबा के परचेस किया है। तो यहाँ पर मोटो जी थर्टी टू का एक बड़ा कंपटीटर है पोको एम सिक्स प्रो। अभी आपको देखना है आपको फोर जी के साथ जाना है कि फाइव जी के साथ जाना है। मैं तो आंख बंद करके कहूंगा कि फाइव जी वाला ले लीजिए। Poco x five pro की बात करते हैं, पोको x5 pro के साथ सीधा टक्कर है मोटो का जो जी एटी फोर था, जो कि बारह दो सौ छप्पन जी बी रैम के साथ आ रहा था, बट वहां पर स्नैपड्रैगन का सिक्स नाइन्टी फाइव है। अभी भी वो स्मार्टफोन ले सकते हैं। Poco x5 pro में आपको स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट जी देखने के लिए मिल जाता है। कैमरा थोड़ा सा बेटर रहेगा एंड डिस्प्ले बेटर है क्योंकि डॉल्बी विजन डिस्प्ले है, H D R ten plus certified display, वो सब कुछ आपको नेटफ्लिक्स में देखने के लिए मिलता है। एंड डुअल स्टीरियो स्पीकर वगैरह वो डॉल्बी एटमॉस सर्टिफाइड है, वो सब कुछ आपको मोटोरोला में भी देखने के लिए मिलता है। बट मोटोरोला में क्या है, फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग नहीं चलेगी, फोर के में वीडियो रिकॉर्डिंग कर नहीं पाएंगे। बट फिर से अगर आपको भरोसा चाहिए एंड बारह दो सौ छप्पन जी बी क्योंकि मिल रहा है and within similar price point, वो भी सत्रह हजार का है, ये सोलह हजार पाँच सौ का है, तो वहां पर भी स्ट्रेट टक्कर है। मोटोरोला जिसको चाहिए डेफिनेटली मोटोरोला ही बाई करे, बट स्पेक्स के मामले में बेटर देखने के लिए मिलता है पोको का x5 pro. आखिर में बात करते हैं पोको f5 के बारे में, जो कि अभी एक्चुअल में इतने दिन तक मुझे नहीं लगा था, अभी चार पांच साल पहले पोको एफ वन का कोई भी वर्दी सक्सेसर नहीं था पोको के पास। एंड इस बार जो डील मिल रही है आपको सेल में, एक वर्दी सक्सेसर है पोको एफ वन का। एंड पोको एफ वन आज से चार से पांच साल पहले इसी प्राइस में लॉन्च हुआ था, इक्कीस हजार के प्राइस में लॉन्च हुआ था पोको एफ वन।
एंड अगर आप poco f5 से कंपेयर करते हैं तो बहुत वर्दी अपग्रेड भी देखने के लिए मिलता है। एंड उसी सिमिलर प्राइस में आपको ये सेल में मिल रहा है। जो I Q Neo seven Pro है थर्टी वन थर्टी टू का मिलेगा, उससे दस हज़ार कम में poco f5 में मुझे इतने बड़े अपग्रेड्स मिल रहे हैं डिस्प्ले में मिल रहा है। स्नैपड्रैगन का seven plus gen two and eight plus gen one similar processors हैं। गेमिंग में बहुत तगड़ा एक्सपीरियंस है। दोनों ही ऑलमोस्ट अ मिलियन स्कोर करते हैं एन टू टू में। एंड poco f5 में क्या है गेमिंग स्मार्टफ़ोन है। तो वहाँ पर आपको हेडफोन जैक का सपोर्ट देखने के लिए मिलता है। I Q Neo seven Pro भी सो कॉल्ड गेमिंग स्मार्टफ़ोन है, बहुत अच्छे गेमिंग फीचर्स के साथ आता है गेमिंग मोड के साथ आता है बट वहाँ पर हेडफोन का जैक नहीं मिलेगा। And I Q Neo seven Pro से कहीं गुना ज़्यादा बेटर डिस्प्ले मिल जाता है। इवन किसी भी चालीस, पैंतालीस, पचास हज़ार का स्मार्टफ़ोन को भी टक्कर दे सकता है poco F5 display के मामले में, क्योंकि डॉल्बी विजन डिस्प्ले है ट्वेल्व बिट एमुलेट डिस्प्ले है टेन बिट ही है, बारह बिट उन्होंने सॉफ्टवेयर से अचीव किया है। बारह बिट का एमुलेट डिस्प्ले कोई पचास हज़ार का स्मार्टफ़ोन भी मेरे को नहीं पता चल रहा कि उसमें देखने के लिए मिलता है कि नहीं। फ्रेम के साथ इन्फ्यूज डिस्प्ले है, कोई भी ब्लैक बॉर्डर नहीं है अलग से, जैसा कि आपको नॉर्ड थ्री में मिलता है, जैसा कि आपको आईफोन्स में मिलता है, जैसा कि आपको नथिंग में मिलता है। तो बहुत ज़्यादा सुपीरियर डिस्प्ले है, बहुत बढ़िया अच्छी तरीके से कलर कैलिब्रेटेड डिस्प्ले आपको देखने के लिए मिलता है पोको में। तो ये जो होल पैकेज है, कैमरा बहुत ही घटिया देखने के लिए मिलता है, बट जी कैम के साथ आप जो है अच्छा एक्सपीरियंस पालोगे poco f5 के साथ एंड गेमर्स उस स्मार्टफ़ोन को डेफिनेटली परचेस कर सकते हैं। अभी motherboard dead issue and software का जो है अच्छा सपोर्ट देखने के लिए नहीं मिलता है तो उसके बारे में बात करेंगे। एंड वैसे भी पोको के एफ़ सीरीज़ में अब तक कोई दिक्कत तो नहीं आई है ज़्यादा मदरबोर्ड की। पोको के एक्स सीरीज़ में बहुत ज़्यादा आई है, उसीलिए poco x5 pro ज़्यादा रिकमेंड कर नहीं रहा हूँ। एफ़ सीरीज़ में एफ़ वन में दिक्कत नहीं थी एफ़ टू आया नहीं एफ़ थ्री जी टी में कुछ मदरबोर्ड डेड इशू आए हैं, पोको एफ़ फोर में भी देखने के लिए मिला है मदरबोर्ड, बट बहुत ही कम है, वो मास में नहीं देखने के लिए मिला जैसा एक्स सीरीज़ में देखने के लिए मिला था। एंड poco f5 के भी कुछ आए हैं उड़ते उड़ते खबर, बट अभी भी ज़्यादा जो है मास इफ़ेक्ट हुआ नहीं है। तो मान के चल सकते हैं कि poco f5 में कुछ होगा नहीं। एंड फिर डर के आगे जीत है, जिनको लेना है वो ले, अपने रिस्क में ले, मेरा बात सुन के मत लीजिए। मैं खुद लेने वाला हूँ, बट मैं अपने रिस्क पे ही ले रहा हूँ, मैं किसी के कहने पे नहीं ले रहा हूँ, तो अपने रिस्क पे ले सकते हैं। तो ये रही पोको के डील्स। आपको क्या लगता है मेरे को कमेंट में बताओ, लाइक से सब्सक्राइब। मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक देखते रहिए।